दोस्तों, यदि आपके पास आधार नंबर है और उसमें मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तो आप अपना आधार कार्ड किस प्रकार से डाउनलोड कर सकते हैं, उसे निकाल सकते हैं आसानी से अपने मोबाइल फ़ोन द्वारा, बिना किसी मोबाइल नंबर के और बिना किसी ओटीपी के। तो इसके लिए आपको सिंपली गूगल में आना है, वीडियो को अंत तक देखिएगा किस प्रकार से मैं करता हूँ। सिंपली आधार कार्ड अपने गूगल में सर्च करना है, बिना किसी ओटीपी के आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको फर्स्ट वाला ऑप्शन जो आता है होम का, यूआईडीएआई की मेन साइट होती है, इस पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे आपका आधार कार्ड का मेन साइट ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों, जब आपका आधार कार्ड की मेन साइट इस प्रकार से ओपन होगी तो आप देख सकते हैं आपका इंटरफेस इस प्रकार से दिखाई देगा आपके मोबाइल फ़ोन में ही। तो उसके बाद आपको करना क्या है, यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाता है गेट आधार का, ठीक है। सबसे ऊपर ही ऑप्शन आ जाता है गेट आधार का। अब गेट आधार और उसके नीचे अपडेट आधार का ऑप्शन आ जाता है, उसके नीचे आधार सर्विसेज का ऑप्शन आ जाता है। तो आपको गेट आधार में ही मैं जूम कर कर दिखाता हूँ, एक ऑप्शन मिल जाता है डाउनलोड आधार का। तो पहले मैं डाउनलोड आधार पे क्लिक कर कर आपको समझा देता हूँ कि यदि आपके पास मोबाइल नंबर है तो आपको सिंपली यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है, या आपको एनरोलमेंट नंबर जो मिलता है पर्ची के माध्यम से वो डालकर और यहाँ पे अपना जो है क्या करते हैं कैप्चा फिल करना है। कैप्चा फिल कर कर सेंड ओटीपी कर कर आप अपना आधार कार्ड डाउनलोड कर लेते हैं जिस पे आपका रजिस्टर्ड आधार कार्ड है। यदि आपका रजिस्टर्ड आधार कार्ड नहीं है तो मैं आपको बताता हूँ बैक कर कर। तो आपको यहीं पे एक ऑप्शन मिल जाता है order Aadhaar PVC card. PVC card वो होता है जो मोटा सा होता है, उसी को आधार कार्ड होता है। तो ऑर्डर करना है, यहाँ पे आपको ओके करना है। आप बिना जो है अपने मोबाइल नंबर लिंक नहीं है फिर भी अपना आधार कार्ड प्राप्त कर सकते हैं, वो भी आसानी से। तो देखिएगा आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको लॉगिन होने के लिए इस प्रकार से ऑप्शन आता है, उसके बाद नीचे आपका इस प्रकार से ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं क्या करना है हमको। तो यहाँ पे ऑर्डर आधार PVC Card का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक कर देना है ऑर्डर आधार PVC Card पे ऑप्शंस पे। अब देखिए यहाँ पे क्या माँगता है। अब यहाँ पे आपको 12 डिजिट का आधार नंबर माँगता है। तो आधार नंबर मैं फिल कर कर आपको लाइव प्रूफ दिखाता हूँ, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। आपको कुछ नहीं करना है, आप ध्यान से देखिएगा। आधार नंबर फिल करना है, अपना कैप्चा फिल करना है और यहाँ पे जैसे ही आप टिक लगाएंगे कि my mobile number is not registered, तो यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर आप जो है सिंपली से प्रोसेस कर सकते हैं, अपना नंबर डाल सकते हैं, जो भी आपके पास नंबर उपलब्ध है फिलहाल में वही नंबर आप डालकर सेंड ओटीपी करते हैं। मैं कर कर आपको दिखाता हूँ। देख सकते हैं एक ओटीपी आएगा निन्यानवे तीन सौ सात, इसको मैं फिल कर कर आपको दिखाता हूँ।
उसके बाद आपको टर्म्स एंड कंडीशंस पे टिक लगाना है। टिक लगाने के बाद आपको यहाँ से क्लोज करना है और आपको सिंपली जो है सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका प्रोसेसर इस प्रकार से आएगा और आने के बाद आपको ओके करना है। ओके करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं your request has been registered, registration number इतना, please use the number in order recording. देख, देख सकते हैं यहाँ पे पचास रुपये आपको जो है चार्ज करना पड़ेगा। पचास रुपये चार्ज आप कर सकते हैं। किस प्रकार से कर सकते हैं, मेक पेमेंट में बनाकर आपको दिखाता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे क्या करना है, आपको टिक लगाना है सिंपली, और टिक लगाने के बाद मेक पेमेंट पे आपको क्लिक कर देना है। मेक पेमेंट पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपकी मेन साइट जाएगी यहाँ पे। यहाँ पे आप अपना जो है पचास रुपये का पेमेंट अपने wallet, Paytm, net banking, card, UPI जो फ़ोन पे होता है उससे भी पचास रुपये अपना चार्ज करा सकते हैं। और यूपीआई से करते हैं तो पच्चीस रुपये कैशबैक भी आपका आसानी से आ जाएगा। यानी आपका कार्ड सिर्फ पच्चीस से पचास रुपये में आपके घर, वो भी PVC Card, मोटा वाला कार्ड आ जाएगा, यदि आपके आधार कार्ड में नंबर नहीं लिंक है फिर भी इस वीडियो के माध्यम से। अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक जरूर करिएगा।